राधे राधे फ्रेंड्स, आज के भोजन में आज मैं बना रही हूँ पनीर का पराठा और आलू टमाटर की सब्ज़ी। पनीर का पराठा बनाने के लिए मैंने पनीर को ले लिया है और कुछ सब्जियों को काटा है। एक प्याज को मैंने बारीक बारीक काटा है, शिमला मिर्च, धनिया की पत्ती, हरी मिर्च और सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने टमाटर प्याज को भी काटा है। आटा को एक घंटा पहले सान कर रख दिए थे। अब चूल्हे पर एक चढ़ा, कढ़ाई को चढ़ा देंगे सब्ज़ी बनाने के लिए। उसमें दो तीन चम्मच के लगभग तेल डालेंगे, आधा चम्मच मेथी दाना डालेंगे, दो तेज पत्ता को तोड़कर डाल देंगे और उबले हुए कटे आलू को हम फ्राई कर लेंगे स्वाद के अनुसार नमक हल्दी डालकर। स्वाद के अनुसार नमक हल्दी डालकर हम आलू को अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इधर पराठा बनाने के लिए हम पनीर को रेडी कर लेंगे। तो बारीक कटे हुए प्याज में मैं ज़रा सा नमक डालकर उसको साइड में रख दूँगी ताकि उसका एक्स्ट्रा पानी बाहर आ जाए। और इधर मैं पनीर को ग्रेट कर लूँगी। आप चाहे तो हाथों से मसल कर भी बना सकते हैं। तो पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है। पनीर को ग्रेट कर लिया। अब इसमें मैं बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डालूँगी। तब तक आलू हमारा फ्राई हो गया है सब्ज़ी का, तो उसको बाहर निकाल लेंगे और उसी बचे हुए तेल में हम प्याज को डाल देंगे। और पनीर का पराठा बनाने के लिए पनीर में मैंने कटा हुआ हरी मिर्च डाला है और प्याज और शिमला मिर्च में मैं हल्का सा नमक डाल कर रखी थी, तो उसका एक्स्ट्रा पानी अलग हो गया है। तो प्याज और शिमला मिर्च को मैं निचोड़ कर पनीर में डाल दूँगी। प्याज और शिमला मिर्च का एक्स्ट्रा पानी निकाल देने से हमें पराठा बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी और उसी पानी को हम सब्ज़ी बनाने में यूज कर लेंगे। तो पनीर में मैंने बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च और धनिया की पत्ती को डाल दिया है और एक चम्मच रोस्ट किए हुए धनिया, जीरा और काली मिर्च के पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को स्वाद के अनुसार हल्का सा नमक डालकर अच्छे से मिला लेंगे। इधर सब्जी का प्याज हमारा फ्राई हो गया है तो मैं उसमें टमाटर को डाल दूँगी। हल्का सा नमक डालकर टमाटर को ढक देंगे।
ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाए। और कढ़ाई को इधर साइड में चढ़ा देंगे। प्याज और टमाटर के साथ हम मसाले को भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इधर पराठा बनाने के लिए मैं तवा को चढ़ा दिया है। रोटी के आकार का ही एक लोई हम काट लेंगे और इस तरह से कटोरी के जैसा बनाकर हम इसमें पनीर के मिश्रण को भरेंगे। तो ना कम भरेंगे ना ज़्यादा, थोड़ा ज़्यादा ही भरेंगे ताकि पराठा खाने में अच्छा लगे। इस तरह से दबा दबा कर इसको बंद कर देंगे और हल्के हाथों से हम बेल कर तैयार करेंगे। इधर सब्जी का मसाला भी हमारा फ्राई हो रहा है तो इसको भी एक बार चला लेंगे। पराठा को बेल लेंगे तो तवा पर हम दोनों साइड अच्छी तरह से सेक लेंगे। उसके बाद उसमें घी लगाकर अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहे तो रिफाइन, सरसों तेल, जो तेल आप खाते हो उसमें भी बना सकते हैं पराठा। मसाला फ्राई हो गया है सब्जी का तो आलू को भी डालकर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और जितना हमको ग्रेवी रखना है उतना पानी हम डाल देंगे तो सब्जी हमारा तैयार हो जाएगा। इधर हम सारे पराठे को सेक लेंगे उसी तरह से। सारे पराठे को भरकर हल्के हाथों से बेल बेल कर हम घी लगाकर सेक कर तैयार कर लेंगे। हमारा सब्जी तैयार हो गया तो उसमें कटे हुए धनिया पत्ता को डाल देंगे। सब्जी बनकर तैयार हो गया है, पराठा भी हमारा लगभग हो गया है। तो आज का भोजन हमारा तैयार हो गया है, आलू टमाटर की सब्जी और पनीर का पराठा।
तो मैं अब आज के भोजन को सर्व कर लूँगी। बनकर हमारा तैयार हो गया। मैंने आलू टमाटर की बहुत ही सिंपल सब्ज़ी बनाई है, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और पराठा को भी मैंने सिंपल तरीके से बनाया है, ज़्यादा मसाला नहीं डाली हूँ। तो मैंने सर्व कर लिया। आज का भोजन मेरा बनकर तैयार हो गया। Thank you friends.